नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का नोटबुक आईएएस में स्वागत है। जैसा कि मैं कई बार आप लोगों को बतला चुका हूं कि हम लोग कोई भी राज्य लोक सेवा आयोग या राज्य की कोई भी वैकेंसी आती है अथवा केंद्र सरकार द्वारा, तो उस पर यथाशीघ्र प्रयास करते हैं कि आप लोगों के लिए नोटिफिकेशन का डिटेल में अध्ययन करके आप लोगों के लिए वीडियो लाएं संक्षिप्त में, ताकि आप लोग जल्द से जल्द इसे देखें और साइबर कैफे या खुद से भरने का प्रयास करें। तो आइए उसी संदर्भ में हम लोग जिक्र करते हैं। बिहार विधानसभा सचिवालय द्वारा चार पद निकाले गए हैं, उसमें क्रमबद्ध तरीके से हम लोग पदों को की चर्चा कर रहे हैं। यह विज्ञापन संख्या आपका है zero three oblique दो हज़ार तेईस D E O data entry operator का यह पद है। आइए हम लोग इस पद के बारे में आगे देख लेते हैं, इसका लास्ट तिथि और फॉर्म कब से जमा किया जाएगा। यह देखिए, यह बिहार विधानसभा सचिवालय है, ऊपर भी आपके लिखा गया है। यह डाटा एंट्री ऑपरेटर का पद है और इसका विज्ञापन संख्या जो है यह आपका जीरो तीन आब्लिक दो हज़ार तेईस है। और रजिस्ट्रेशन की ऑनलाइन का जो प्रारंभ तिथि एवं समय है वह आपका एक एक जनवरी 2024 से सुबह 11 बजे से आपका प्रारंभ हो जाएगा। तो उसी दिन आप लोग जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करा लीजिएगा। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि जो है वह 21 जनवरी 2024 है और परीक्षा भुगतान शुल्क की अंतिम जो तिथि है वह 23 जनवरी 2024 है। आइए हम लोग आगे जिक्र कर लेते हैं। आप लोग हमारे वीडियो को स्किप मत किया कीजिए, पूरा वीडियो दिखा कीजिए और साथ ही में साथ ही इसका जब देखने के बाद आप लोगों को कहीं कुछ वैसा फील हो तो इसका डिटेल में आप लोग वह डाउनलोड कीजिए विज्ञप्ति और वहां से भी आप लोग देख लीजिए। आइए हम लोग वेतनमान की जिक्र कर लेते हैं। तो इसका वेतन स्तर जो है वह चार की श्रेणी में है और इसका जो वेतन दिया गया है वह पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार सौ रुपया है और इस इसमें नियमानुसार आपका अनुमन्य भत्ते जोड़े जाएंगे। यदि अभी हम लोग इसको पहले जिक्र कर चुके हैं। आइए हम लोग श्रेणीवार पदों की संख्या देख लेते हैं। अनारक्षित में जो पदों की संख्या है वह आपका ग्यारह है। वहीं अगर क्षैतिज आरक्षण में महिलाओं का, जैसा कि मैं बतला चुका हूं कि 35 परसेंट महिला के लिए आरक्षण है बिहार में, तो उसमें से चार पद जो है वह आपका महिलाओं के लिए है। वहीं ई डब्ल्यू एस की बात की जाए तो यहाँ पर भी चार पद आरक्षित है और एक पद महिलाओं के लिए आरक्षित है। अनुसूचित जाति की बात की जाए तो आठ पद रिजर्व है, वहीं महिला श्रेणी में बात की जाए तो चार पद रिजर्व है। अनुसूचित जनजाति की बात की जाए तो यहाँ पर आपका एक पद रिजर्व है और यहाँ पर आपका ज़ीरो पद रिजर्व है। वहीं अत्यंत पिछड़ा वर्ग जिसे ईबीसी कहा जाता है और भारत का यह पहला राज्य था जो कि ओबीसी को सब कैटेगराइज किया था और यह जो है नौ पद इसमें है ईबीसी में। और यहाँ पर देखा जाए महिला वर्ग में तो यह आपका तीन पद है। वहीं अगर ओबीसी या पिछड़ा वर्ग की बात की जाए तो इसमें आपके सात पद हैं। और यहाँ पर महिला श्रेणी की बात की जाए तो आपका दो पद है। टोटल पदों की संख्या देख ली जाए तो आपके चालीस हैं और महिला वर्ग में देखा जाए तो आपका तेरह पद है। आइए दिव्यांगजन जो अधिकार है, क्षैतिज आरक्षण 2016 के अनुसार जिन्हें दिया जाता है, उसमें एक पद जो है वह अंध एवं निम्न दृष्टि वाले दिव्यांग लोगों के लिए है, जबकि एक जो बधिर अथवा श्रवण जो सुन नहीं सकते हैं उनके लिए, वैसे लोगों के लिए, और फ्रीडम फाइटर के लिए दो परसेंट रिजर्व रखा गया है। उनके जो नाती, नतनी, पोता, पोती के लिए यह पद है, तो इसको भी आप लोग यह क्षैतिज आरक्षण के अंतर्गत आता है। वहीं अगर शैक्षिक योग्यता की बात की जाए तो शैक्षिक योग्यता इसमें जो राज्य सरकार द्वारा अथवा केंद्र सरकार द्वारा जो मान्यता प्राप्त किसी भी संस्थान से इंटरमीडिएट परिषद द्वारा इंटरमीडिएट की परीक्षा वह उत्तीर्ण किए हों और साथ ही साथ उनके पास आठ हजार की डिप्रेशन प्रति घंटा उनकी गति हो कंप्यूटर पर वह टाइप कर सके। और वांछित योग्यता की बात की गई है तो वांछित योग्यता जो है आपका ओ मांगा है अथवा इसके समकक्ष जो है वह diploma in computer application DCA मांगा है या कंप्यूटर दक्षता की जांच। आइए हम लोग आगे चर्चा कर लेते हैं। न्यूनतम आयु की बात कर ली जाए तो 1 अगस्त 2023 इसमें जितने भी पद आए हैं चारों पदों के लिए यहीं यहीं से आपका मानक निकाला जाएगा। न्यूनतम आयु 18 वर्ष होनी चाहिए। वहीं सामान्य वर्ग की जो अनारक्षित श्रेणी में है पुरुष वर्ग की, उनकी सैंतीस वर्ग है, वर्ष है। और सामान्य अनारक्षित में महिला एवं पिछड़ा वर्ग एवं ईबीसी जो है पुरुष एवं महिला दोनों के लिए वह 40 वर्ष है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति पुरुष एवं महिला के लिए आपका 42 वर्ष है, पाँच वर्ष जोड़ दिया गया है।
आइए हम लोग आगे देख लेते हैं परीक्षा की पद्धति कैसी होगी। यह परीक्षा सभी सीधी भर्ती के माध्यम से दो चरणों में जांच की की जाएगी। पहला जो है वह आपका प्रारंभिक परीक्षा OMR पुस्तक के द्वारा बहुविकल्पी होगा और दूसरा जो होगा आपका वह हिंदी एवं अंग्रेजी टंकर यानी कि कंप्यूटर बेस्ड जो टाइप है उसके द्वारा होगा तथा MS office word processing computer आधारित होगा। तो आप लोगों से यह है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा टाइप बढ़ा दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग टाइप करिए ताकि यह परीक्षा जब हो तो आप लोग परीक्षा में पास ही हों, साथ ही साथ आप लोग टाइपिंग में भी पास हों। और इन सबको आप लोग डिटेल में पढ़ लीजिएगा। आइए हम लोग पाठ्यक्रम की बात कर लेते हैं। परीक्षा का जो प्रारंभिक परीक्षा होगी उसके प्रकृति के बारे में यह बहुविकल्पी प्रश्न होंगे और इसमें जो है प्रत्येक प्रश्न हेतु जो उत्तर दिए जाएंगे वह विकल्प में, इसी विकल्प में से एक उत्तर आपको चुनना होगा और यह दो घंटे के होंगे और कुल सौ सौ प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न जो होंगे वह चार अंक के होंगे, यानी कि टोटल जो अंकों की संख्या होगी प्रश्न की यह चार सौ होगी। और इसमें अगर आप कोई गलत कर रहे हैं तो वहाँ पर आपका एक अंक काट लिया जाएगा, यानी दशमलव दो पाँच इसमें निगेटिव है। सामान्य अध्ययन के जो प्रश्नों की संख्या होगी वह चालीस होगी। वहीं अगर बात कर ली जाए सामान्य विज्ञान एवं गणित के प्रश्नों की संख्या यहाँ तीस होगी। अगर मानसिक क्षमता जांच एवं तार्किक विचार की बात की जाए तो यह आपकी तीस होगी प्रश्नों की संख्या। परीक्षा फल जो है वह आपका परिणाम के निमित्त घोषित किया जाएगा उसके नियमानुसार। और सामान्य अध्ययन में देख लीजिए, देख लिया जाए क्या क्या आएगा। यह बिहार, भारत एवं इसके पड़ोसी देशों के संबंधित सामान्य अध्ययन से संभवतः प्रश्न होंगे, समसामयिक विषय होंगे, जो महत्वपूर्ण राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं हो रही हैं उसको भी आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, उससे भी क्वेश्चन आएंगे। साथ ही हमारे current affairs को आप लोग फॉलो कीजिए, यहाँ से भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। वैज्ञानिक प्रगति, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, खेल खिलाड़ी, यहाँ से भी क्वेश्चन आएंगे। आपके भारत एवं उसके पड़ोसी जो देश, जो भारत के पड़ोसी देश हैं, भारत और भारत के पड़ोसी देश, उससे भी आप पढ़ सकते हैं इसको डिटेल में आप। और साथ में यहाँ देखिए सामुदायिक, पंचायती राज, क्रमिक विकास जो है योजना, आपका स्वतंत्रता आंदोलन एवं आंदोलन में बिहार का योगदान, ये ऐसे ही। और साथ में आपका विज्ञान एवं गणित के इसमें रहेंगे जो मैट्रिक स्तर के रहेंगे, सामान्य विज्ञान के रहेंगे और गणित के, जिसको यहाँ पर एकदम डिटेल में दिया है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा।
आइए हम लोग परीक्षा शुल्क की बात कर लेते हैं। तो जो बिहार के मूल निवासी हैं, जो बिहार के मूल निवासी हैं, अत्यंत पिछड़ा वर्ग ओबीसी और आर्थिक रूप से कमज़ोर ईडब्ल्यूएस, अनारक्षित वर्ग के पुरुष एवं दूसरे राज्य मतलब जो बिहार के नहीं निवासी हैं, उन अभ्यर्थियों के लिए जो फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए छः सौ रुपये हैं, जबकि जो बिहार राज्य के मूल निवासी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं 40 परसेंट जो दिव्यांग हैं से अधिक दिव्यांग हैं, उनकी वह मूल निवासी सभी वर्ग की जो महिलाएं हैं वहाँ की, चाहे वह किसी भी कैटेगरी में आ रही हैं, तो उनका आपका एक सौ पचास रुपये शुल्क है। आइए हम लोग आगे अपने नोटबुक आईएएस के बारे में चर्चा कर लेते हैं। आप लोग गूगल प्ले स्टोर पर जाइए और white media education notebook IAS white media education for all type कीजिए। टाइप करने के बाद यह लोगों के साथ हमारा आएगा, वहाँ पर गूगल प्ले स्टोर से उसे डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपके बिहार का जो इस समय उनहत्तरवीं का मेंस और सत्तरवीं का प्री हम लोग कंडक्ट करा रहे हैं और कंडक्ट कर साथ ही विभिन्न राज्य एवं संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं को भी हम लोग करा रहे हैं। उसको आप लोग इस पर बेहद ही कम कीमत पर आप लोग दीजिए। अगर आप लोगों को कोई असुविधा हो रही है तो उस असुविधा के लिए आप लोग यह दिए गए नंबर पर आप लोग संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।